Traffic अब बस करो। प्रायोजक शहरी विकास मंत्रालय, भारत सरकार।
जो शहर हमने बसाए वो आज कैसे हो गए हैं। कारों का काफिला है यहाँ, इंसान कहीं खो गए हैं। इस शहर में दिल कहता है जिंदगी यों ना बसर करो। धुएं में, शोर में एक ही आवाज उठती है, Traffic अब बस करो। नमस्कार दोस्तों, Traffic अब बस करो डीडी न्यूज़ के स्पेशल कैंपेन के इस आखिरी एपिसोड पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपका होस्ट राहुल बोस। आज के इस मौके पर गालिब साहब का एक शेर याद आ रहा है। मैं अकेला ही चला था जानिबे मंजिल, मगर लोग साथ आते गए और कारवां बनता गया। एक महीने पहले जब हमने अपने इस अभियान की शुरुआत की थी तो हमें अंदाज़ा नहीं था कि हमारे इस मुहिम को देश भर में इतना प्यार और इतनी सराहना मिलेगी। इस एक महीने में हमने आपसे सस्टेनेबल transport के कॉन्सेप्ट और इसकी ज़रूरतों पर बात की। हमने साइकिलिंग के और पैदल चलने के बेनिफिट्स पर भी चर्चा की। आज हम बात करेंगे सस्टेनेबल transport सिस्टम के सबसे बेहतरीन साधन की। क्या है ये साधन, जानते हैं इस रिपोर्ट के जरिए।
कार महंगी है, कार प्रदूषण फैलाती हैं, कार सड़कों पर ज्यादा जगह घेरती हैं, पर फिर भी हम कार को बेकार नहीं समझते। दरअसल पैदल चलकर आप लंबे सफर तय नहीं कर सकते और साइकिल चलाना सबके बूते की बात नहीं। क्या निजी गाड़ियों का कोई बेहतर विकल्प है? जी हां, आपको अगर दूर जाना है, जल्दी जाना है तो गाड़ी ही क्यों, public transport है ना। Public transport यानी सार्वजनिक परिवहन व्यवस्था को दुनिया भर में गाड़ियों का सबसे बेहतरीन विकल्प माना जाता है।
मेरा फील्ड का काम रहता है तो हमारे जो कोलीग हैं वो ज़्यादातर गाड़ियों में घूमते हैं, लेकिन मैं मेट्रो से, public transport से घूमना पसंद करता हूँ, क्योंकि हमारा जो, जो टाइम है वो गाड़ी में बहुत वेस्ट होता है। Traffic में फंस गए, यहाँ फंस गए, क्लाइंट के पास पहुँच नहीं पाए, तो मैं मेट्रो और public transport का यूज़ करके टाइम पे अपना काम ख़त्म करता हूँ। और इससे जो मेरा डेली रूटीन है, मतलब कि जैसे चलना फिरना और सेहत भी ठीक रहती है।
Public transport के दुनिया भर में कई तरह के मॉडल हैं। न्यूयॉर्क, लंदन जैसे शहरों में मेट्रो रेल नेटवर्क ज्यादा लोकप्रिय है।
तो कई यूरोपीय शहरों में लोग ट्रॉम और बस सर्विस पर भरोसा करते हैं। मोनोरेल और पीआरटी पोर्ट केयर को भविष्य का सबसे भरोसेमंद transport सिस्टम माना जा रहा है। विशेषज्ञों का मानना है कि किसी भी शहर में अच्छा transport सिस्टम हो तो सड़कों पर निजी गाड़ियों की भीड़ को कम किया जा सकता है।
ये मैसेज लोगों को देना चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग public transport यूज़ करें, तो ये हमें कार कंजेशन का थोड़ा कम सोचना पड़ेगा। मतलब we shouldn't bother if the car is stuck in congestion. The message is we are giving you alternative.
राजधानी दिल्ली का उदाहरण सामने है। पिछले कुछ सालों में यहाँ सुविधाजनक लो फ्लोर बसेस और मेट्रो रेल आने के बाद सड़कों पर हर रोज निकलने वाली गाड़ियों की संख्या में कमी आई है, पर अभी भी दिल्ली में मेट्रो को हमने पूरी तरह से फीडर बसों से नहीं जोड़ा है, तो बसों की सर्विस भी भरोसेमंद नहीं है। हालांकि दिक्कतें हैं, पर आज देश में सतत यातायात व्यवस्था को स्थापित करने के लिए जरूरत है ज्यादा से ज्यादा लोग public transport में सफर करें, ताकि सरकार पर और ज्यादा सुविधाएं देने का दबाव बन सके।
आज हमारे स्टूडियो में मौजूद है कुछ special guests. Mister C K Khetan, Joint Secretary, Ministry of Urban Development. उनके साथ हैं Rajendra Ravi, जो कि निदेशक है Institute for Democracy and Sustainability के। Vijayshree Pednekar, मुंबई शहर से एक Transport Planner और आर्किटेक्ट हैं। एंड फाइनली Prasanna Patwardhan, एक आधुनिक बस सर्विस Prasanna पर्पल के मालिक हैं। ऑडियंस मेंबर से मैं पूछना चाहूँगा कि आप में से कौन-कौन public transport से सफ़र करते हैं? लगभग नब्बे प्रतिशत से ज़्यादा भी। अगर मैं आपको कल गाड़ी दूं, who will change from public transport to your car? Okay, आप बताएं, आप में से एक बताएं कि आप क्यों चेंज करेंगे। माइक कहाँ है? जी,
Um, एक तो public transport में हम इतना सिक्योर फील नहीं करते। Means
कौन से public transport में? हम इस बार तीन के बारे में बात करें। Please correct me if there are more. Auto, buses and metro.
auto, buses, even metro.
ठीक है जी।
या because you know अभी चल रहा है सोसाइटी में ईव टीजिंग एंड ऑल होता है, सिक्योर हम नहीं फील करते हैं कहीं भी ट्रैवल करना। स्पेशली I know coaches बने हैं उसमें, लेडीज़ कोचेस बने हैं, कंपार्टमेंट्स बने हैं मेट्रो में, but still men are very keen to get entered in such coach.
One more voice इस तरफ से, जिन्होंने कहा कि आ, मैं चेंज करूंगी।
एक्चुअली कभी कभी किसी इमरजेंसी की वजह से रात में घर से लेट जाना पड़ रहा है या लेट आना पड़ रहा है ऑफिस से, तो public transport अवेलेबल नहीं होते हैं।
आ, जिन्होंने कहा कि नहीं, हम नहीं कन्वर्ट करेंगे, हालांकि आपने मुफ्त में एक नई गाड़ी दी है मुझे, फिर भी I will still use public transport. कौन थे वो? जी,
मैं प्रेफर नहीं करूँगी, मजबूरी में कई बार कार प्रयोग करनी पड़ती है, पर पार्किंग की इतनी ज़्यादा समस्या है और Traffic की इतनी ज़्यादा समस्या है कि मुझे लगता है कि जहाँ मैंने एक घंटे में पहुँचना है मेट्रो से, कार से जाने में मुझे ढाई घंटा लग सकता है। और
तो एक तरफा है एक्सपेंस, पेट्रोल का, डीजल, समय जो आप बिताते हो गाड़ी में, Traffic में, लेकिन आ, दूसरी तरफ है सेफ्टी, खास करके महिलाओं के लिए। पुरुष जो हैं यहाँ पे, मैं आपसे पूछता हूँ कि आप public transport पकड़ते हो, सफ़र करते हो? कल को आपको गाड़ी मिले, क्या आप गाड़ी में आ, जाने को प्रेफर करोगे?
मैं इसलिए रेफर नहीं करूँगा क्योंकि जो सड़कों पर ओवरलोड Traffic और सड़कों पर अगर हम जाते हैं तो हमें जहाँ पहुँचना तो हम लेट भी होते हैं।
ओके, दैट्स फाइन. तो ये कहना गलत होगा कि this question applies more to women. Public transport versus private transport is a safety issue only or is there any other issue? और कोई मुद्दा है?
Connectivity is also not there. अगर बस स्टॉप है तो वो दूर है, मेट्रो स्टेशन है that is again far away.
बहुत सही कहा आपने। तो मेट्रो स्टेशन से घर कैसे जाएंगे?
या।
ऑटो तो पकड़ना पड़ता है। Public ट्रांसपोर्टेशन में कन्वीनियंसेस क्या है, आ, साधन आ, कैसे उन्होंने बनाए हैं पीपल विद डिसेबिलिटीज़ के लिए, ये आप हमें बताएं,
Public transport मैं बिल्कुल यूज़ करना नहीं चाहता, लेकिन मजबूरन मुझे करना पड़ता है।
क्योंकि आप फिजिकली डिसेबल्ड हैं।
डिसेबल है। Public transport जैसे कि बस है या मेट्रो है, डिसेबल्ड पर्सन को सबसे ज़्यादा डिफ़िकल्टी होती है उसमें बोर्ड करना और डीबोर्ड करना। अ, जब भी मैं public transport में लाइक बस में, जब मैं ज़्यादातर बस से ही आता जाता हूँ क्योंकि मेरे कनेक्टिविटी का वही है एक साधन है जिससे मुझे आसानी होती है। लेकिन बस में इतनी भीड़ होती है कि दो घंटे का मेरा सफ़र होता है और दो घंटे मैं खड़े होके जाता हूँ। हालांकि वहाँ पे रिजर्व सीट होती है, लेकिन वहाँ पे वेल एजुकेटेड लोग आराम से बैठे होते हैं और उन्हें बोला जाए कि आप खड़े हो जाओ, मेरे पैर में प्रॉब्लम है, ये बोल देंगे और बाद में खड़े होके मुस्कुरा के चले जाएंगे। ऐसे मैंने कई और देखे, कई तो मिनिस्ट्रीज में काम करते हैं और वो लोग बैठे होते हैं बैग लेके आराम से, टाई वाई लगा के, अप टू डेट होते हैं हर तरीके से, और उन्हें बोलो नहीं बेटा पैर में प्रॉब्लम है, उसके बाद हंस के सॉरी बोल के चले जाते हैं। तो मुझे लगता है कि public transport को और दुरुस्त करना चाहिए उन लोगों के लिए जो डिसेबल्ड हैं।
आपने दो चीज़ें कही हैं, एक तो इंफ्रास्ट्रक्चरल जो इनसेंसिटिविटी है, मतलब ऊपर उतरने और चढ़ने उतरने में प्रॉब्लम, रैंप्स वगैरह वगैरह।
जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, चढ़ने और उतरने में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। बिल्कुल बिल्कुल
लेकिन दूसरी बात जो आपने कहा है वो बुनियादी तौर से हमारे, आपने कमेंट किया है पूरे सोसाइटी, पूरे समाज पे कि that we have no respect and no compassion.
सर, ज़्यादातर लोग ऐसे होते हैं जी, उनकी mentality. बिल्कुल सर।
एक्चुअली लेडीज़ के लिए जो कोच रिजर्व्ड है उसमें जब मेल पैसेंजर्स आते हैं तो जब कोई मेट्रो में जो होते हैं वो सिक्योरिटी गार्ड्स उनको देख लेते हैं, मान लो किसी स्टेशन पे बाहर भी कर देते हैं, but they even they don't charge any fine, बस इतना बोल देते हैं कि आप पीछे जाइए, पीछे जाइए। एक दो बार ऐसा हुआ, वो फिर आगे आ जाते हैं। मतलब जैसे दूसरी कंट्रीज़ में होता है या दूसरी जगह होता है कि अगर कोई क्राइम किया तो उसका एक प्रॉपर पेनल्टी पे करनी पड़ेगी, यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं है।
तो आपके अनुसार जजमेंट में how much should the fine be?
At least thousand rupees minimum, and it should it should be penalised at that spot only.
Thousand rupees. जी बिल्कुल। राजेंद्र, बहुत से मुद्दे सुनने को आए अभी अराउंड public transport. दो सवाल हैं, एक सामाजिक सवाल हम बाद में टैकल करेंगे, लेकिन इंफ्रास्ट्रक्चरली आपके हिसाब से what is the best solution for a big city, चाहे मुंबई हो या Delhi, in terms of public transport?
Public transport को आइसोलेशन में नहीं देखा जा सकता है, क्योंकि जहां public transport ठीक है और बाकी जो इंफ्रास्ट्रक्चर ठीक नहीं है तो public transport का यूज नहीं होता है। इसलिए इंटीग्रेटेड जो कॉन्सेप्ट है उसको ही देखना पड़ेगा। जैसे आप बस की रास्ते अच्छे बना देते हैं, बस के कोच आरामदायक होता है, लेकिन वो डिसेबल फ्रेंडली नहीं होता है, क्योंकि ये कॉन्स्टिट्यूशनल राइट भी है। सुप्रीम कोर्ट ने अपने जजमेंट में कहा है कि पब्लिक कोई भी स्पेस नहीं होगा जो हर के लिए एक्सेसिबल नहीं होगा।
जी जी।
तो इस तरह के जो इंफ्रास्ट्रक्चर में जो वायलेशन होता है, ये हमारे जो संवैधानिक अधिकारों का वायलेशन है। और डिसेबिलिटी सिर्फ एक तरह की नहीं होती है, मतलब पैरों से नहीं चल पाना, हाथ में कुछ डिसेबिलिटी, जो विजुअल जो डिसेबिलिटी होती है उसको भी अगर आप केयर नहीं करेंगे तो फिर बहुत मुश्किल होगा कि public transport को कैसे बढ़ाएंगे।
आपने एक चीज़ कहा कि फ़लाँ जगह से फ़लाँ जगह तक आप बहुत कंफर्ट में, बहुत कन्वीनियंस से आप चले, लेकिन वहाँ से घर जाने के लिए या ऑफिस से उस जगह तक पहुँचने के लिए दिक्कत होती है। सोल्यूशन क्या है?
जैसे दिल्ली में और दूसरी जगहों में मैंने देखा है अपने एक्सपीरियंस के तौर पे कि दिल्ली मेट्रो बहुत अच्छा बनाया है और रिक्शा यहाँ चलते हैं, पैडल रिक्शा, उसके लिए कोई भी इंफ्रास्ट्रक्चर में जगह नहीं है। रिक्शा कहाँ खड़ा होगा, कैसे खड़ा होगा, इसकी कोई व्यवस्था नहीं है।
लेकिन ये एक सुनहरा सोल्यूशन हो सकता है।
ये एक सुनहरा सोल्यूशन हो सकता है। साइकिल से लोग आते हैं, लेकिन साइकिल के पार्किंग की वहाँ पे कोई व्यवस्था नहीं है। पैदल जो कनेक्टिविटी है वो आप हर एक दस कदम पे देखेंगे कि कभी नीचा हो रहा है, कभी ऊंचा हो रहा है। तो जो हमारे के यहाँ पॉलिसी में लिखा हुआ है, जो कोड में लिखा हुआ है, कितनी हाइट होनी चाहिए, कितनी विड्थ होनी चाहिए, कहाँ स्लोप होना चाहिए, कहाँ पे रैंप होना चाहिए, इसको जो बिल्कुल माइनर तरीके से जो देखने की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो देखे नहीं जाते हैं।
खैतान साहब, मैं समझता हूँ कि the Ministry of Urban Development can only impact and reformulate policy, लेकिन एक uh, समय तब आता है जब पॉलिसी जितनी भी अच्छी हो, इम्प्लीमेंटेशन अगर नहीं हो, and this has been the story of India for decades, what can we do? क्योंकि जैसे राजेंद्र ने कहा कि एक integrated look at city transport अगर ना हो, हाउ आप आपकी मिनिस्ट्री से क्या एफर्ट्स हैं to make that happen?
Rajendra ji ने बहुत ही एक अच्छा मुद्दा उठाया है कि इंटीग्रेशन ऑफ public transport होना चाहिए। मैं आपको एक्सप्लेन करना चाहूँगा कि मेट्रो हर जगह नहीं पहुँच सकता, बस भी शायद इतनी तेज़ नहीं चल सकती जितनी मेट्रो चलती है। कुछ ऐसे इलाके होते हैं जहां ट्रैवल करने वाले लोग कम होते हैं, मतलब जो राइडरशिप है वो सफिशिएंट नहीं है कि जो हम public transport क्रिएट कर रहे हैं वो वायबल हो, हाँ, तो इसके लिए हम लोगों ने जो नीति बनाई है और जिस पे हम अभी काम कर रहे हैं, उन्होंने कहा कि दिल्ली की मेट्रो बहुत अच्छी है, तो ये बहुत अच्छी बात है, लेकिन एक सवाल आया कि first mile connectivity, last mile connectivity भी नहीं है।
मास ट्रांजिट।
तो इसको एड्रेस करने के लिए शहरी विकास मंत्रालय ने एक पॉलिसी बनाई है कि जब भी कोई मेट्रो का प्रोजेक्ट हमारे पास सैंक्शन करने, करने के लिए आएगा तो हम उसका मल्टी मॉडल एनालिसिस करेंगे।
तो मुंबई मेट्रो का जो पूरा प्लान अब हो रहा है, बन रहा है, जाहिर है आपका हिस्सा है उसमें।
हाँ,
तो एक उदाहरण मुंबई का लेते हैं क्योंकि अभी तक शुरू नहीं हुआ है। ये जो last mile, first mile and last mile connectivity के बारे में आपने सवाल पूछे और जवाब क्या मिला आपको?
जैसे मेट्रो का कोई डीपीआर आया, डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट आया, तो हम उनको ये बोलते हैं कि अगर आपने इस डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट में प्रोजेक्ट कॉस्ट बताया है पाँच हज़ार करोड़, उसके साथ आप जो बस सर्विस जो first mile last mile connectivity के लिए है उसका भी आप दो सौ या चार सौ करोड़ जितना भी बनता है वो जोड़ें, तभी हम इसको सैंक्शन करेंगे।
विजयश्री, जाहिर है कि आप you will be looking at this a little differently, but ये जो एक ये मुद्दा एक एक मुद्दा नहीं है, इससे बहुत सोशल, सामाजिक, साइकोलॉजिकल, जेंडर, बहुत से इश्यूज निकल रहे हैं। What is your overarching view on public transport in in cities?
जब हम कहते हैं public transport के बारे में, उसके लिए एक सोल्यूशन नहीं हो सकता। It can be like हम एक मेट्रो लाए फिर या फिर एक बीआरटीएस लाए एंड सब कुछ सॉल्व हो गया।
ठीक हो जाएगा जी।
It has to be a bouquet of solutions. So it might be like you have public, आपके पास public transport है, आपके पास मेट्रो है, बीआरटीएस है, आपके पास शेयर रिक्शाज है, शेयर टैक्सीज है, या फिर आप कार पूल भी कर रहे हो। सो ये सब चीज़ें अब जब हम public transport बोलते हैं तब प्राइवेट transport का भी उससे इंटरकनेक्शन होता है। हम ये सारों को इकट्ठा करके एक सीमलेस सीमलेस कनेक्टिविटी लोगों को मिलेगी ए जगह से जाके बी जगह तक जाने के लिए। So there won't be any transfer और there won't be any transfer penalties in terms of time और इनकन्वीनियंस।
आप बहुत वाकिफ़ हैं क्योंकि ये आपका पेशा है, mass transit and the whole buses. ये जो first mile last last mile की जो बात हो रही है, आपको क्या लग रहा है कि uh, इसका हल क्या है, और अगर हल है तो आपके फ्यूचर प्रोजेक्ट्स में has it changed your way of looking at the city?
अभी जैसे राजेंद्र जी ने कहा कि इंटीग्रेटेड प्लानिंग ये बहुत ज़रूरी है। First mile last mile connectivity जो है ये देंगे कैसे? अभी आप कभी भी देखेंगे तो अगर आपके शहर में रस्तों पे गड्ढे हैं, बहुत सारे फोटोग्राफ्स आ जाएंगे।
फुटपाथ पे गड्ढा आपने कभी सोचते ही नहीं है कि फुटपाथ पे गड्ढा है, फुटपाथ पे बीच में खंबा गड़ा हुआ है, वहाँ ट्रीज है, ऊपर नीचे हो रहा है। तो public transport in isolation can never become successful. जब तक एनएमटी और फुटपाथ जैसे चीज़ों से उसको जोड़ा नहीं जाएगा, non motorised transport जैसे साइकिल रिक्शा है वगैरह, जब तक ये सब जोड़ा नहीं जाएगा तब तक ये सक्सेसफुल नहीं होगा।
NMT, non motorised transport,
फर्स्ट माइल और लास्ट माइल का सोल्यूशन एक ही है, उसके लिए आपको फुटपाथ अच्छे करने पड़ेंगे, उसके लिए नॉन मोटराइज्ड transport अच्छा करना पड़ेगा, उसको कोई सोल्यूशन नहीं।
public transport and the share of the road, इसके बारे में राजेंद्र जी आपका क्या ख्याल है?
देखिए, सीधा सीधी एक लोकतांत्रिक समाज के अधिकारों से जुड़ा हुआ है। अगर एक छोटी सड़क है और उस पर हंड्रेड परसेंट लोग पैदल चलते हैं, क्योंकि जो गाड़ी से चल सकते, जो पर्सनल कार से चलते हैं, इवन कि जो जहाज़ पे भी जाने वाले हैं। अगर मेरे पास कार है तो मैं कार अपने बेडरूम में नहीं लगाता हूँ, कार तक जाने के लिए पैदल रास्ते चाहिए और लास्ट में भी चाहिए। तो यह जो सवाल है ये लोगों के मौलिक अधिकार से जुड़ा हुआ है।
जी,
और जैसे हम सामाजिक समानता की बात करते हैं, उसी तरह से सड़कों पे जो इक्वल अधिकार अगर नहीं मिलेगा तो आप सामाजिक तौर पे उसको इक्विटी को नहीं दे सकते।
इसलिए प्रसन्ना जी ने जो कहा वो बिल्कुल सही है कि अगर फुटपाथ मुझे नहीं जाना है फुटपाथ पे तो फिर मैं बस पे भी नहीं जाऊं, मैं गाड़ी डोर टू डोर मैं गाड़ी में जाऊं।
हाँ, ये इसलिए प्रसन्ना जी जो कह रहे हैं, हाँ हाँ हाँ
तो it is very connected Khetan साहब, this whole idea of making sure that the footpaths are in good shape helps mass transit also.
हाँ,
Absolutely.
Yes, yes.
Absolutely. दूसरा कि मेट्रो चाहे जितनी भी अच्छी हो, सुरक्षित हो तुलनात्मक बस के लिए, लेकिन रोड का जो नेटवर्क है पूरी दुनिया में वो सबसे ज़्यादा कन्वीनियंट होता है और रोड के नेटवर्क से लोग ज़्यादा ट्रेवल करते हैं।
जब हम एक एफिशिएंट public transport सिस्टम की बात करते हैं तो उसमें बसेस का रोल सबसे इंपॉर्टेंट होता है, लेकिन जनता को शिकायत यह है कि भारत में बसों में सफ़र करना कोई आसान काम नहीं है। हाल ही में सरकार ने भारत के कई शहरों में बस Rapid Transit सिस्टम की शुरुआत की है। ये BRTS क्या है और ये किस हद तक सक्सेसफुल है, देखते हैं इस रिपोर्ट में।
2008 में दिल्ली में बीआरटी का फर्स्ट फेज का ये ट्रायल फेज जब शुरू हुआ तो यहाँ मूलचंद से अंबेडकर नगर तक बीआरटी को लोगों के लिए खोल दिया गया। बसों में चलने वाले लोगों ने राहत की सांस ली कि उनकी बसें अब आसानी से आ जा सकेंगी, तो वहीं कार में चलने वाले लोगों के लिए बीआरटी दुखदाई साबित हुआ और लोग कहने लगे कि बीआरटी दिल्ली में सफल नहीं है।
Who are the people who are saying कि it's a failed system? It is the car users, but the system is not designed for car users.
अगर हम बस में और बीआरटी में हैं तो हमें लगता है कि बस का जो ट्रैक बना हुआ है उससे हम जल्दी पहुंच जाते हैं।
बाकी हम दूसरे उस पर देखते हैं तो लोग मतलब मैनेज नहीं है लोगों का, सब एक दूसरे का आगे एक दूसरे को ओवरटेक करते हैं। इसमें ये सिस्टम नहीं है। जब गाड़ियाँ वगैरह आ जाती हैं, कार वगैरह आ जाती हैं, तो उनमें ये ओवरटेक करते हैं, जब जाके इसका सिस्टम खराब होता है। और अदरवाइज मतलब बेस्ट है ये बीआरटी।
अभी जो है आपने देखा जैसे सिक्स किलोमीटर खाली बना है और उस सिक्स किलोमीटर में कोई ख़ास मतलब जो बसेस जो छः किलोमीटर जा रही हैं उनको बेनिफिट है, लेकिन उसके बाद वो फिर मिक्स कंडीशन में जा रही हैं। और उस छः किलोमीटर से क्या हुआ है कि फिर कार्स जो हैं वो भी अपना एक्सक्लूसिव लेन में मिक्स हो रही हैं। और आपने देखा होगा टू व्हीलर्स बाइसिकल लेन में चल रहे हैं, तो बहुत पुअर एनफोर्समेंट है।
जो लेन है ये साइकिल के लिए सिर्फ बनी हुई है, लेकिन इसमें दुपहिया वाहन लगातार आ रहे हैं। तो दिल्ली में अधिकतर देखा जाता है कि जो बाइक है, दुपहिया वाहन बहुत जिगजैग करके चलाते हैं, लेकिन बीआरटी में जैसे ही वो आते हैं तो अपने आप को बंधा हुआ पाते हैं, तो इसलिए उनको लगता है कि बीआरटी उनके लिए खराब है।
हाँ, हम टू व्हीलर नहीं, सबके लिए है, गाड़ी वालों तक के लिए परेशानी है, सबके लिए।
तो कैसे परेशान, कैसे
परेशान? भीड़ जाम हो जाता है ना। आप देखिए कितनी छोटी छोटी सड़कें बनी हुई हैं।
अगर आपके पास सिर्फ दो लेन्स रह गई हैं कार के लिए तो कहाँ जिगजैग करेंगे? इसी तरह बसेस को इसमें इस तरह से कंट्रोल किया कि सिर्फ आपके पास एक लेन है एक डायरेक्शन में जाने के लिए, और बस स्टॉप के पास उस लेन को और नैरो कर दिया जिससे कि बस को बिल्कुल बस स्टॉप के पास आना चाहिए। तो कई चीज़ें जिस जिसको हम आदत कहते हैं वो बाय डिज़ाइन चेंज करना पड़ता है।
अननेसेसरली रश लगा रहता है और ये लेन खाली पड़ी रहती है।
लेकिन आप ये देखिए कि बस वाला, एम्बुलेंस बड़े आसानी से निकल सकता है, उनके लिए सोचिए।
ये तो एम्बुलेंस के लिए अलग इंतजाम करना चाहिए।
बीआरटी
बीआरटी में बेनिफिट ये थोड़ा जल्दी निकल जाते हैं फर्स्ट क्लास अपना टाइम से।
हाँ हाँ, बाकी और दिल्ली में आप जाते हैं एम्बुलेंस लेके,
उधर बहुत Traffic होती है, जाम में फंस गया तो अगर पेशेंट है तो बहुत हालत ख़राब हो जाती है।
ये मैसेज लोगों को देना चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग public transport यूज़ करें, तो ये हमें कार कंजेशन का थोड़ा कम सोचना पड़ेगा। मतलब we shouldn't bother if the car is stuck in congestion. The message is we are giving you alternative.
लेकिन हमने बीआरटी पे देखा है कि लोग Traffic नियम को फॉलो नहीं कर रहे हैं, लाइट को कोई फॉलो नहीं कर रहा है, पेडेस्ट्रियन जो क्रॉस कर रहे हैं जेब्रा क्रॉसिंग वो भी लाइट को फॉलो नहीं कर रहे हैं। तो इस अव्यवस्था के बीच में बीआरटी पूरा क्योस जैसा लगता है।
बीआरटी दिल्ली में फेल हो रहा है। ये जैसे महिला ने कहा, कार Owner का ओनर्स के का कहना है। एक जो रेवोल्यूशनरी आइडिया कि एक lane dedicated towards public transport car owners को अच्छा नहीं लगता, ये एक तरफ की बात है। और भी हमने देखा कि जो बाइक वाले हैं, जब उनको एक साइकिल लेन मिलता है तो साइकिल लेन पे जाएंगे। तो ये शायद एक ह्यूमन नेचर या भारतीय नेचर पता नहीं, लेकिन जब भी किसी को हम कुचल सकते हैं, बाइक वाला साइकिल वाले को, कार वाला बस वाले को, तो हम ज़रूर एक्सरसाइज करेंगे। लेकिन पूछेंगे हाँ हाँ एम्बुलेंस तो जाना चाहिए, एम्बुलेंस मस्ट गो। लेकिन आप क्या करते हैं इसके लिए? विशेषता क्या है a successful BRT system? Rajendra ji, first आप ऑडियंस के लिए बीआरटी समझाएं और उसके बाद आपके मुताबिक what what are the conditions needed to make a successful BRT system?
देखिए, बीआरटी जो सिस्टम है वो दरअसल एक साधारण सा डिज़ाइन है जो आपने देखा और जिन लोगों ने देखा है दिल्ली बीआरटी, उसमें कोई ख़ास बड़ा इन्वेस्टमेंट भी नहीं है और ख़ास तब्दीली नहीं है। वो रोड का जो पहले की चौड़ाई है उसी चौड़ाई को एक बसों के लिए रिजर्व कर दिया गया है जो पहले से ही था, और गाड़ियों को भी उससे सुविधा दी गई है कि आप बार बार बसों के साथ आते हैं तो आपको अनसेफ लगता है, कभी वो धक्का मार देगा, कभी आप उसके अंदर चले जाएंगे क्योंकि गाड़ी एक बड़ा ऑब्जेक्ट है और कार छोटा ऑब्जेक्ट है। लेकिन ये समाज का जो असमानता का जो भाव है उसका रिफ्लेक्ट रोडों पे दिखता है, जिसमें सिर्फ भारत में सबसे ज़्यादा गाड़ियाँ यहीं चलती है दिल्ली में, वो लगभग 17 से 18 प्रतिशत है। और उसका जो हालत आप देख रहे हैं यहाँ पे सड़कों पे, 17 से 18 प्रतिशत की हालत ऐसी है कि लगता है कि पूरा कारमय हो गया है। और वैसी स्थिति में अगर 18 से आगे बढ़ता जाएगा तो हमारे शहरों का क्या हालत होगा।
जी
तो बीआरटी जो है वह न सिर्फ बस पे public transport पे चलने वालों के लिए सुविधाजनक स्थिति है, बल्कि कार वालों के लिए सेफ जगह देता है। अब जाम की जो समस्या है कार का, वो बीआरटी की वजह से नहीं है, यह उनकी खुद की समस्या है, क्योंकि हर दिन 500 गाड़ियां दिल्ली में आती है, तो 500 गाड़ियां प्रतिदिन दिल्ली में आएगी और रोड जो है किसी भी हालत में धरती को आप रबड़ की तरह खींच नहीं सकते सकते हैं, तो रोड की जो चौड़ाई उतनी ही रहने वाली है। तो गाड़ियों को सोचना पड़ेगा, गाड़ी वालों को सोचना पड़ेगा कि हम public transport में जाएं, अपनी स्विच ऑफ करके और public transport के लिए डिमांड करें कि हम गाड़ियों को लेकर जाम में फंसें।
तो बीआरटी को सक्सेस करने के लिए ख़ास करके दिल्ली या जहां भी बीआरटी बन रहा है, मंत्रालय ने भी काफ़ी इस पे ऊपर पॉलिसी वगैरह बनाए हैं, लेकिन मेरा मानना है कि बीआरटी अभी सिर्फ पायलट के स्टेज पे है। अब छः किलोमीटर बीआरटी तैंतीस हज़ार किलोमीटर के रोड में बना है और उस पर हम अगर हम मापते हैं कि सक्सेस और नॉन सक्सेस है, ये तो एक अन्याय होगा।
जी। प्रसन्ना, सात शहर में आपने आप आपके सर्विसेज चल रहे हैं, आप कई शहरों में बीआरटी है और कहीं में नहीं।
बीआरटी
आ, आपका तजुर्बा कैसा रहा है?
बीआरटी ये सॉल्यूशन क्या है ये पहले समझने की आवश्यकता है। जब भी पहले मास ट्रांजिट के लिए अच्छे टायर नहीं थे तभी स्टील के टायर बने और इतनी कैपेसिटी नहीं थी कि जो इतने लोगों को खींच के लेके जा सके। इसके लिए रेल बनी और रेल सर्विस चालू है, लेकिन main purpose is dedicated corridor. अभी डेडिकेटेड कॉरिडोर में आप देखेंगे अलग अलग टाइप के ट्रांसपोर्ट में सोल्यूशन है। जैसे पाँच हज़ार के से कम अगर लोग आपको एक दिशा में एक घंटे में जाते हैं तो मिनी बस भी चल सकती है।
जी।
दस हज़ार तक चलते हैं तो बड़ी बस लगती है। दस हज़ार से समझो बीस हज़ार पच्चीस हज़ार तक चलते हैं तो आपको बीआरटी चाहिए, पच्चीस हज़ार के ऊपर एलआरटी, फिर मेट्रो वगैरह वगैरह।
जी।
लेकिन बीआरटी अगर सक्सेसफुल करनी है तो सबसे बड़ा बीआरटी क्यों करनी है ये पहले सोचना पड़ेगा।
हम्म।
बीआरटी Traffic के हिसाब से चाहिए। तो अगर मुझे रोड दिखती है और रोड खाली दिखती है तो बीआरटी एक हमने ये समझ के चलना चाहिए, जहां आप हाई फ्रीक्वेंसी लगा सकते हो वहां ही बीआरटी ये सॉल्यूशन सक्सेसफुल हो सकता है, क्योंकि वहां आपको हर मिनट में, डेढ़ मिनट में, दो मिनट में गाड़ी चलने की दिखती है। तो लोगों को ऐसे लगता नहीं कि ये रोड खाली है और मेरे लिए है।
हम्म।
तो वो रास्ता आम रास्ता है और बाकी का रास्ता तो खास रास्ता है जहां आपके जेब में पैसा हो गाड़ी लेने के लिए तो ही आप वो रोड पे चल सकते हैं, लेकिन शेयरिंग पे यही रोड पे चल सकते हैं।
जी।
मैंने ऐसे बीआरटी देखे जैसे जिसके बगोटा का नाम हम लेते हैं। बगोटा में एक घंटे में एक दिशा में 48,000 लोग लेके जाते हैं, जबकि हमारा सबसे अच्छा बीआरटी हम जो अहमदाबाद मानते हैं वहां 6 से 8 हजार लोग जाते हैं एक घंटे में एक दिशा में।
ये कल कोलंबिया देश में। वाह।
बगोटा में डबल ट्रैक का है, लेकिन सिंगल ट्रैक का हमारे जैसा ही बीआरटी चलता है इस्तांबुल में, जहां 45,000 लोग सिंगल ट्रैक में एक दिशा में सफर करते हैं। वो क्या करते हैं, हर 30 सेकंड को चार चार बस क्लब करते हैं। So it is bigger than train, और वो फ्रीक्वेंसी चलाते हैं। तो सबसे बड़ा बीआरटी के लिए जैसे डेडिकेटेड कॉरिडोर है, उसी तरह फ्रीक्वेंसी है, आपका ये कॉरिडोर हाई फ्रीक्वेंसी होना चाहिए। तीसरा, उसको ITS, inter, intelligent transport system आज जिसको बोलेंगे, वो चाहिए, ताकि आपका सिग्नलिंग ऑटोमेटेड हो सके, आपके लोगों को चढ़ने में उतरने में सुविधा हो, टाइम टेबल दिखे, ये सब सुविधा होनी चाहिए। ये सब सुविधा होने के बाद अगर आप बीआरटीएस चलाते हो तो वो सक्सेसफुल होती है। इसका अहमदाबाद एक एग्जाम्पल है।
चर्चा ने एक बड़ा ही दिलचस्प मोड़ ले लिया है। इस बात को जारी रखते हैं एक छोटे से कमर्शियल ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद आप सबका फिर से स्वागत है। हम यहाँ बात कर रहे हैं public transport की और इस वक्त हमारे साथ दिल्ली से जुड़ रहे हैं Ministry of Urban Development के Secretary Dr. Sudhir Krishna. Doctor Krishna, Bharat के कौन-कौन से शहरों में बीआरटी सर्विस ऑलरेडी मौजूद हैं और इन्हें किस हद तक सफलता हासिल हुई है?
कि हम पुनः पुनः अहमदाबाद के बीआरटी की सफलता की साख देते रह आए हैं और लेकिन हमें ये भी मालूम है कि दिल्ली के बीआरटी में दिक्कतें हुई थी, लेकिन उसकी वजह क्या है कि बीआरटी व्यवस्था जो है वो शहरों में एग्जिस्टिंग रोड पर ही चलती है। ये नहीं है कि बीआरटी के लिए नई रोड बन बनती है, हालांकि बना भी सकते हैं, एलिवेटेड कॉरिडोर बना के बीआरटी उस पर चलाई जा सकती है, लेकिन ऐसा भी आवश्यकता हमेशा नहीं है और हम एग्जिस्टिंग रोड पर एक लेन डेडिकेट करते हैं। लेकिन दिल्ली में जहाँ तक मैंने देखा है कि उन्होंने लेन तो डेडिकेट कर दी, लेकिन जितनी बसों की ज़रूरत थी उतनी बसें रखी नहीं उस पर, तो लेन खाली खाली दिख रही थी। और क्या है कि एक बस जो है वो तकरीबन चालीस मोटर कार को या ऑटो रिक्शा को के बदले में चल सकती है, कितनी कम जगह में कितनी भीड़ को कम कर सकती है। लेकिन अगर हम बस भी नहीं लगाएंगे और रोड भी छोड़ देंगे खाली बीआरटी के लिए तो जनता को दिक्कत होगी।
हमने ये सुना है आप डिफरेंटली एबल्ड लोगों के लिए public transport में कुछ टेक्नोलॉजिकल चेंजेस करने वाले हैं। सर, क्या होंगे ये टेक्नोलॉजिकल चेंजेस?
तो जो वृद्ध हैं और जो विकलांग हैं उनके लिए पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम में ख़ास ध्यान देने की आवश्यकता है। और इसके लिए जैसे मान लीजिए बीआरटी सिस्टम तो बहुत ही उनके लिए सहूलियत का है, एक साधन है कि क्योंकि आपको बहुत दूर जाना नहीं है और घर से कोई आपको बीआरटी के पास तक छोड़ गया या आप अगर किसी भी व्यवस्था से आए तो उसमें रैंप के हिसाब पे चढ़ के आप बीआरटी स्टेशन पर जाइए। और जैसे बीआरटी का डिज़ाइन है कि उसी लेवल पर, प्लेटफॉर्म के लेवल पर ही बस का फ्लोर है, तो व्हील चेयर के समेत आराम से आप जा सकते हैं या चलने में भी कोई दिक्कत नहीं होगी और उसमें बस में एंटर कर सकते हैं। मेट्रो में भी हमने व्यवस्था कर रखी है, आपने गौर किया होगा कि जो गाइडेड पाथवेज हैं जहाँ पर के टेक्टाइल फ्लोर्स हैं, जहाँ चलने के लिए स्टिक लेके जिनको दिखता कम है वो उसके सहारे वो स्टेशन तक पहुँच सकते हैं।
बहुत जल्दी है ये कहने के लिए कि ये कामयाब है कि ये नासफल है। Khetan साहब कह रहे हैं about ITS, what more can be done?
Okay, जब हमने ये इंटीग्रेटेड transport के बारे में बात की, लेकिन मुझे लगता है उसका एक ही हिस्सा हमने अभी तक डिस्कस किया, लास्ट माइल कनेक्टिविटी या इंटर कनेक्टिविटी।
जी। जी,
दैट मीन्स हम लोग बात कर रहे हैं सिर्फ फिजिकल इंटीग्रेशन की। तो ये सिर्फ ओवरऑल public transport integration का एक हिस्सा है, इसके और तीन हिस्से हैं। दूसरा हिस्सा है कि तुम आपकी इंफॉर्मेशन इंटीग्रेटेड है क्या। मेरे पास ट्रेन है, बस है, इस सब की इंफॉर्मेशन मुझे एक समय मिल रही है, मेरी ट्रेन इतने बजे की है, मैं इतने बजे पहुंचूंगी, तो नेक्स्ट बस कितने बजे की है।
तो ये एक डवटेल हो सकता है।
एग्जैक्टली। तो this is, ये दूसरा मुद्दा था जो था इंफॉर्मेशन इंटीग्रेशन। तीसरा मुद्दा है आपका ऑपरेशनल इंटीग्रेशन है क्या। जैसे ना ही कि ट्रेन वाले अपने टाइम टेबल के हिसाब से चला रहे हैं। फॉर एग्जांपल मेरी लास्ट ट्रेन है 12 बजे की रात को जो आती है, तो there should be a bus from the last station which will take me from 12 बजे के बाद वहाँ से लेके जाए।
जी बिल्कुल। हम्म
सो, इसे कहते हैं ऑपरेशनल इंटीग्रेशन। और चौथा बहुत ही इम्पॉर्टेंट है और ये हमारे कन्वीनियंस के हिसाब से भी है, जिसे कहते हैं फेयर इंटीग्रेशन। जो आप टिकटें अलग, बस में जाने के लिए अलग पास लेती हूँ, ट्रेन में अलग, मेट्रो में अलग।
बहुत से शहरों में ये होता है
हाँ
हम्म यस,
कि एक डे पास आपने ख़रीदा तो कहीं आप उतर के
हाँ
हाँ
फिर से चले, उतर के फिर कोई फ़र्क नहीं पड़ता,
हाँ
बिल्कुल।
लेकिन यहाँ पे हम झिझकते हैं कि फिर से।
हाँ हाँ।
हाँ,
तो ये हम दूसरे मोड्स के बारे में भी नहीं, हम अगर एक बार बस से भी उतरे दोबारा बस में चढ़े तो बहुत बार वापस टिकट लेनी पड़ती है, इसे इसमें ट्रांसफ़र पेनल्टीज लगती है। तो अगर ये चार मुद्दे इंटीग्रेशन के हम से किए तो वो सही मायने में इंटीग्रेटेड और सीमलेस transport सिस्टम जिसे कहते हैं वो आ सकती है, and that would be successful.
Wonderful. Khetan साहब, you wanted to say something?
Yes, Jayashree ने एक बहुत इम्पॉर्टेंट मुद्दा उठाया है कॉमन टिकटिंग का। और जैसा आपने कहा कि बहुत सारे शहरों में जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं अदरवाइज भी वहाँ कॉमन टिकटिंग होती है। एक ही टिकट से आप मेट्रो पे भी सफ़र कर सकते हैं, बस में भी कर सकते हैं, बीआरटीएस में भी कर सकते हैं। तो हम लोग भी ये कोशिश कर रहे हैं और लगभग एक डेढ़ साल पहले दिल्ली में ये कोशिश हुई थी और उसमें कुछ प्रॉब्लम आ गई।
जी
अभी हम लोग चेन्नई में ये कोशिश कर रहे हैं। प्रॉब्लम हमको इसलिए अभी आ रही है कि अभी जो मेट्रो कंपनी है वो अलग कंपनी है, जो public transport में सिटी बस चला रही है वो अलग कंपनी है।
जी,
तो प्रॉब्लम ये आ रही है कि रेवेन्यू शेयरिंग और फेयर फिक्सेशन,
रेवेन्यू शेयरिंग,
Yes,
क्योंकि सबके रूट लेंथ अलग अलग हैं।
हाँ,
तो हम लोग ये कोशिश कर रहे हैं कि इनका इंटीग्रेशन हो। तो अभी पिछले दिनों ही हम लोगों ने चेन्नई मेट्रो के लिए जो वहाँ पे ऑलरेडी सिटी बस चल रही है उनसे और मेट्रो वालों से और इवन जो रीजनल रैपिड रेलवे का जो सिस्टम है, जिसको सबर्बन रेलवे बोलते हैं, इन तीनों की मीटिंग की है।
जी, जी जी जी, जैसे मुंबई में है।
हाँ, जैसे मुंबई में है, तो इन तीनों की हमने मीटिंग की है और दो चीज़ों के लिए हमने कहा है। एक तो उसका टेक्निक टेक्निकल जो है इंटीग्रेशन होना चाहिए, क्योंकि बिना उसके कोई एक पैसेंजर एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम में जब एंटर करता है तो पता चलना चाहिए। दूसरा रेवेन्यू शेयरिंग का होना चाहिए।
जब बात होती है बीआरटी की तो कार वालों को विलन्स की तरह देखा जाता है, पर इस विषय पर कार वालों का क्या कहना है, आइए देखते हैं।
ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी बढ़िया हो तो हम गाड़ियां लेके कभी भी ना आएँ। ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी यदि सिक्योर हो, जिसमें पब्लिक अपने आप को संतुष्ट समझे प्लस सिक्योर समझे, सुरक्षित समझे, तो अपनी गाड़ियां चलाने का किसी को शौक नहीं है। गाड़ियां चलाने में हमारे को उल्टा नुकसान बैठता है।
दिल्ली में सड़कें बन नहीं सकती हैं, इसलिए इनको पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन है वो मोर एफिशिएंट बनाना चाहिए और उनके टाइमिंग्स बेटर करने चाहिए।
डीटीसी बसेस वगैरह अनटाइडी बड़ी हैं। हाँ। आपको पीसफुली जाना है, अगर लेट पहुंच सकते हो कहीं पे तो cars are better, otherwise public transport में कुछ ऐसी फैसिलिटी नहीं है।
गाड़ी यूज़ करने का बेसिकली खैर मेरे को तो सिस्टर को लेके आना होता है इसलिए करते हैं, क्योंकि ऑटो वगैरह में ये चीज़ सेफ़ नहीं है। अच्छा। सेफ़ भी नहीं, अच्छा भी नहीं लगता, कहीं पे भी रोकते हैं, किसी से भी कुछ पूछते हैं, दूसरा उनका कुछ बोलने का लहजा ऐसा होता है कि लेडीज़ के साथ नहीं बैठ सकते।
दिल्ली में जब है जहाँ की two vehicle sorry two wheelers vehicle के खास करके आजकल एक्सीडेंट होते रहते हैं, उसमें फोर व्हीलर व्हीकल जो है काफ़ी सेफ़ है। उसके अलावा दिल्ली में मेट्रो वगैरह और जो गवर्नमेंट जो स्टेट ट्रांसपोर्टेशन की जो बसें हैं वो काफ़ी सेफ़ हैं।
हर जगह तो मेट्रो नहीं पहुंची है ना, और बहुत से लोगों को जैसे 2-3 किलोमीटर अंदर रहना पड़ता है, वहाँ से उनको रिक्शा से या कुछ और ट्रांसपोर्ट के थ्रू आना पड़ता है, तो देयर इकोनॉमिक्स का एक्सपेंडिचर बढ़ जाता है। इसीलिए जो जैसे पर्सन लाइक मी, हम कार को इसलिए प्रेफर करते हैं कि अपने एक डेस्टिनेशन से चले दूसरे डेस्टिनेशन पर पहुँच गए।
हर हर फिल्म में एक हीरो होता है, एक विलन, लेकिन ये विलन्स नहीं थे। अगर आप गौर से सुन रहे थे तो आपको दो तीन वजह है कि एक ने कहा कि मैं चाहता नहीं हूं कि मैं गाड़ी में बैठूं, लेकिन अगर कल को आप सुरक्षित और एफिशिएंट ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम हमें दे तो कोई दिक्कत नहीं। दूसरे ने कहा कि if it is on time, if it is, हम इस पे हम uh, क्या कहते हैं, uh, विश्वास कर सकते हैं, पहुंचेंगे। तीसरे ने कहा कि मेरा घर दो तीन किलोमीटर अंदर है, तो वहाँ से यहाँ तक आने का एक इकोनॉमिक कॉस्ट है, इसलिए मैंने फैसला किया कि मैं गाड़ी में चलूँ। ना ही हमने देखा कि, कि किसी की गाड़ी बहुत बड़ी थी या कोई शान शौकत वाली गाड़ी थी। It was all, they were all in utility cars. अगर हम पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम को, जैसे हम कहते हैं, क्रैक करते हैं और एक एफिशिएंट, क्लीन, सुरक्षित सिस्टम हो, तो जाहिर है काफ़ी कार ओनर्स कन्वर्ट करें करेंगे कि नहीं, कि ये सिर्फ कहने की बात है? राजेंद्र जी,
आ, मेरा जो अनुभव है <clears throat> वो मुश्किल है, क्योंकि इंडियन सोसाइटी में जो हायरार्की है और जो डोमिनेटिंग सेक्टर है और उसको हम प्रतिष्ठा से भी देखते हैं, तो ये सब मिला करके ज़रूरी नहीं है कि कार के लोग public transport पे शिफ्ट करेंगे। इसका दूसरी वजह, दूसरा भी एक एग्जाम्पल है कि बस पे तो अभी भूल ही जाइए, मेट्रो जो सबसे ज़्यादा वर्ल्ड क्लास का है उस पे भी शिफ्ट नहीं हुआ है। जो हम देखते हैं उनके पार्किंग में लगे हुए गाड़ियों की, वो जितनी गाड़ियां लगी होती है उसमें टेन परसेंट मेट्रो से ट्रेवल करते हैं, बाकी लोग आसपास में ट्रेवल अपने कन्वीनियंस के लिए लगाते हैं।
तो फिर आप रेफर कर रहे हैं एक बहुत बुनियादी मुद्दे के बारे में, कल्चर, विच इज़ जो हम मानते हैं कि अगर कहीं पे हम हमें लगता है कि अगर मैं गाड़ी में सफ़र करूं और ना मेट्रो में ना जाऊं तो मैं उनसे बेहतर हूं, तो ये एक डीपली इंग्रेन्ड कल्चर है हमारे, फ्यूडल कल्चर कहें या जो भी कहें, बट इट इज़ देयर
जी। जी,
ये स्लोली चेंज हो सकता है। तो अगर आप अच्छी सुविधा दो, कार वालों के लिए नॉन एसी बसेस ये सोल्यूशन नहीं है, क्योंकि आज सब कार एसी आ रही है।
जी। लेकिन एसी बसेस में अगर फ़र्ज़ करो कि जो उनके घर में काम करती हैं, अगर वो बैठी हुई है वहाँ पे, क्या वो जाएंगे उस बस में?
हम्म एसी बस में भी अगर आप देखेंगे कि एक तो पहले अभी का अपना जो स्टेटस देखते हुए आ, अगर घर में काम करने वाली बाई आपके बाजू में बैठेगी तो लोग जाएंगे नहीं, लेकिन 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 हाँ, लेकिन नॉन एसी और एसी के बस में आज दुगना फर्क है।
तो आप प्राइसेस फिर बढ़ाएंगे एसी बस के?
फेयर में डिफरेंस।
तो नॉन एसी अगर सॉल्यूशन अच्छा है तो एसी में क्यों जाएंगे, ये भी दूसरा सवाल है।
समझता हूं मैं, ठीक है।
तो ग्रेडेशन इन सर्विस आपको चाहिए वहां भी।
लेकिन वहाँ पे भी एक, अगर मैं इस्तेमाल कर, कास्ट सिस्टम बन जाएगा फिर, AC bus, non AC bus, ताकि लोग जेंटली सेपरेट हो गए हो जाए।
हाँ हाँ,
तो ये भी आइडियल नहीं है, लेकिन ये एक कदम है उस उस दिशा में।
बिल्कुल।
Vijayshree
ओके, अभी तक हमने बहुत सारी बातें की कि बी आर टी एस या गाड़ियाँ बहुत जगह ले रही है और बी आर टी एस जगह कम ले रही है, बट uh, सच में हमें पता है कि पहले जो भी ऑडियंस में से कोई सवाल पूछे उससे भी पहले मैं बताना चाहती हूँ कि कितनी जगह ले रही, कितनी ज़्यादा जगह ले रही है, ये जानना हमारे लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है।
प्लीज़।
एक uh, जब आपको सबको पता है जो मुंबई की ट्रेनों की या बसेस की हालत है और हर जगह पे है, it's not only about Mumbai. ट्रेनों में एक स्क्वायर मीटर, एक मीटर बाय एक मीटर की जगह में सोलह लोग की डेंसिटी है। बसों में जो रास्ते पे चलती है उसमें एक स्क्वायर मीटर के अंदर आठ से दस लोगों की डेंसिटी है। ओके, एक स्क्वायर मीटर के अंदर दस लोग। और जब आप गाड़ी की बात करते हो जिसमें सिर्फ एक इंसान ट्रैवल करता है मेजॉरिटीली, वो 20 स्क्वायर मीटर्स जगह लेता है, तो एक आदमी के लिए 20 स्क्वायर मीटर्स, तो it's like around 200 times difference, not even 200%, 200 times of difference.
ji
So now you just see, जब आप कहते हैं कि uh, आप BRTS हमारे रास्ते पे से जगह ले रही है, तो आपको खुद पता होना चाहिए कि कौन किसकी जगह ले रहा है।
जयश्री ने बहुत अच्छा उदाहरण दिया कि मेट्रो ले लें या बस ले लें तो पर स्क्वायर मीटर काफ़ी लोग सफ़र कर रहे हैं, तो उससे फ़ायदा ये होता है कि हम कम फ्यूल में और काफ़ी लोगों को ट्रांसपोर्ट कर पा रहे हैं। तो कार वालों को मैं ये कहना चाहूँगा कि वो अपना स्टेटस का वो छोड़ दें। मैं इस स्टेज पे एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि अभी इस साल जो हम लोग दस हज़ार बसें सैंक्शन कर रहे हैं उसमें हमने एक शर्त रखी है कि अगर कोई सिटी सौ बसें लेती हैं तो उसमें तीस बसें प्रीमियर सेगमेंट की होनी चाहिए। उससे हमारा कहने का मतलब होता है कि वो एसी होंगी, उसकी जो सीटिंग है वो बहुत कंफर्टेबल होगी, उसमें भले ही सीटिंग कैपेसिटी कम होगी लेकिन बहुत कंफर्टेबल सीट होगी।
जी,
तो हम कोशिश कर रहे हैं कि हम इसमें बदलाव लाएं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को एनकरेज कर सकें कि वो public transport system इस्तेमाल करें।
got it. ऑडियंस, यस मैम, आप कुछ कहना चाह रही थी?
मैं इस इशू में ये ऐड करना चाहती हूँ कि हम इंफ्रास्ट्रक्चर की बात कर रहे हैं, हम अपने Traffic के टूटते हुए नियमों को नज़रअंदाज कर रहे हैं। दिल्ली में या महानगरों में जो प्रॉब्लम्स हैं उसमें एक मेजर प्रॉब्लम है कि हमें सड़क पर चलने का डिसिप्लिन नहीं है, नंबर वन। नंबर टू, जो सर ने बात की कि एक सोसाइटी में इस तरह की ओपिनियन है कि अगर मेरे साथ मेड बैठी है तो मेरा बस में जाना उचित नहीं है, तो इन दो मुद्दों को लेकर मुझे लगता है सेंसिटाइजेशन की ज़रूरत है।
ज़रूर। Public transport के मामले में दरअसल पूरे देश में एक ही मॉडल अडॉप्ट नहीं किया जा सकता। हमारे इस विशाल देश का हर शहर अपने आप में अलग है, हर शहर के डेमोग्राफिक्स अलग हैं, तो हर शहर के public transport मॉडल्स भी उनके लोकल कंडीशंस के अनुसार ही होने चाहिए। साउथ मुंबई के भीड़ भाड़ वाले चर्च गेट और छत्रपति शिवाजी टर्मिनस के बीच एक ऐसा ही खास लोकल एक्सपेरिमेंट किया गया। आइए जानते हैं ये एक्सपेरिमेंट क्या है।
न रुकती है ना थकती है, मुंबई हमेशा भागती रहती है। हर रोज यहां सपनों को हासिल करने की रेस होती है।
रेस कभी सड़क पर, कभी रेल की पटरियों पर। रेस विरार से चर्च गेट तक या फिर छत्रपति शिवाजी टर्मिनस तक। ज्यादातर कारोबार और व्यापार चर्च गेट से छत्रपति शिवाजी टर्मिनस तक फैला हुआ है, इसलिए लाखों लोग यहां रोज आते हैं। इसके अलावा पर्यटकों के आकर्षण का केंद्र Gateway of India, Taj Mahal hotel, Hutatma Chowk जैसी हेरिटेज इमारतें भी चर्च गेट और शिवाजी टर्मिनस स्टेशनों के करीब ही हैं, जहां सैलानियों का भी तांता लगा रहता है। इसलिए यहां शिवाजी टर्मिनस और चर्च गेट के बीच दो किलोमीटर का सफर तय करने के लिए टैक्सियों की भागम भाग लगी रहती है। लोगों के पास यहां टैक्सी से सफर करने के अलावा कोई दूसरा विकल्प अब तक नहीं था, इसलिए जैसे जैसे लोग बढ़ते गए, बढ़ती गई टैक्सियां और Traffic की रेलमपेल।
ये मुंबई में दो रेलवे लाइंस है, एक सेंट्रल और एक वेस्टर्न। सो चर्च गेट और हम जहाँ खड़े हैं ये सी एस टी। तो यहाँ पे कनेक्टिविटी अच्छी हो, क्योंकि बहुत सारे ऐसे होते हैं जो सेंट्रल लाइन पर रहते हैं लेकिन उनका काम या जॉब लोकेशन है वेस्टर्न लाइन पे। तो अगर कोई सी एस टी से बाहर आ रहा है, उनको चर्च गेट जाना है, तो ये बहुत ही अच्छी सर्विस है।
बढ़ते Traffic को देखते हुए साल 2011 में बीईएसटी ने दक्षिण मुंबई में फोर्ट फेरी नाम से एक बस सेवा की शुरुआत की। दक्षिण मुंबई में सेंट्रल रेलवे और वेस्टर्न रेलवे को जोड़ते हुए फोर्ट फेरी के लिए एक सर्किल रूट बनाया गया। इस रूट पर बस सेवा शुरू होने के बाद लोगों को टैक्सियों का विकल्प मिला और Traffic को मिली थोड़ी राहत।
फ्रीक्वेंसी भी बहुत अच्छी है, तो I am very comfortable. मैं प्रेफर करती हूँ कि मैं इसी से आऊँ, इसी से जाऊँ।
आप रोज़ आते हैं?
जी, मैं रोज़ आती हूँ। मैंने पास भी निकाला हुआ है यहाँ का, तो फोर्ट फेरी का।
फोर्ट फेरी रूट पर चलने वाली सारी बसें लो फ्लोर हैं, जो हर उम्र के यात्रियों के लिए आरामदायक हैं।
लोगों ने अपना बस, अपना प्राइवेट व्हीकल जो होती है, कार होती है या टू व्हीलर्स होती है, उनकी पार्किंग की बहुत ज़्यादा समस्या है मुंबई में है। तो उसके लिए अगर उनको वही यात्रा, वही कंफर्ट अगर बस में मिल जाए और कम दाम में मिल जाए तो यात्री बेहद पसंद करते हैं। और कई लोगों ने अपने व्हीकल अपने घर में रखने शुरू किए हैं और ये Public Transport यूज़ करते हैं।
बसों का किराया भी काफी कम है। इन बसों ने एक तरफ तो यहाँ के लोगों की मुसीबतें कम की हैं, तो वहीं दूसरी ओर मुंबई के इस भीड़-भाड़ वाले इलाके में Traffic में कमी कर प्रदूषण कम करने में मदद भी की है।
मुंबई शहर के सबसे व्यस्त इलाके को अंदर से बखूबी जोड़ती यहाँ की फोर्ट फेरी बस सेवा यहाँ काम करने वाले सैकड़ों लोगों के लिए एक राहत की सांस बनकर आई है। मात्र छः रुपये की टिकट पर चलने वाली यह बस सेवा भारत के सभी शहरों की बस सेवाओं के लिए एक मार्गदर्शक से कम नहीं।
विजयश्री, चूंकि आप इस फिल्म के हीरोइन हैं, मैं आपसे पूछूंगा कि इसके पीछे, इसके पहले क्या सोच थी इसके पीछे to start something like this? और जाहिर है आपने पूरे मुंबई को देखा होगा, why Fort and why this particular area? थोड़ा बहुत तो आपने कहा है, लेकिन फिर से we just want to know how your mind was working.
ये जो फोर्ट एरिया है मुंबई का, दो चीज़ों के लिए बहुत ही जाना जाता है। पहले पहले तो वो सीबीडी है, सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट है, तो ज़्यादा से ज़्यादा रोज़गार या जो जॉब्स है वहाँ पे सेटल है। तो almost you can say seventy percent लोग वहाँ पे रोज़ ट्रैवल करते हैं पूरी मुंबई से। दूसरी बात यह है कि इसकी हेरिटेज वैल्यू है, यहाँ पे बहुत सारे हेरिटेज स्ट्रक्चर है, तो टूरिज़्म बहुत है। तो ये जो फोर्ट एरिया एंटायर है, वहाँ पे पहले ऐसे कोई हाई फ्रीक्वेंसी, जो हमने पहले भी बात की थी कि हाई फ्रीक्वेंसी ऐसे सर्विस नहीं थी। अगर कोई सीएसटी से उतर रहा है तो उसको वेस्टर्न लाइन में आने के लिए टैक्सी ही लेनी पड़ती थी, because तीन किलोमीटर आप हर बार नहीं चल सकते।
लोग नहीं जानते, लेकिन साउथ मुंबई में, दक्षिण मुंबई में ऑटो अलाउड नहीं है, तो वहाँ पे सिर्फ टैक्सी और उसके बगैर और कुछ नहीं, और कोई चारा नहीं था।
हम्म।
प्लीज,
जो तो हमने जो पहले बात की थी जो इंटीग्रेटेड सिस्टम की, तो ये वो है, जब जैसे ही हम लोग स्टेशन के बाहर आते हैं उसके बाहर ही उसका ये फोर्ट फेरी का बस स्टॉप लोकेटेड है, तो ये हो, हो जाता है फिजिकल इंटीग्रेशन। दूसरी बात जो की थी इंफॉर्मेशन, तो वहाँ बस स्टॉप पे ही आपका मैप लगा है कि इसका रूट सिस्टम कैसे है, कौन कौन से बस स्टॉप पे जाएगा, कितने किलोमीटर का रूट है, उसका फेयर कितना है, आपको कितने रुपए की टिकट खरीदनी पड़ेगी। तो this is also integrated, so that information is there. और रिलायबिलिटी की बात करें तो हर चार मिनट में ये बस आपको अवेलेबल है, तो कोई भी डिपेंडेंट होके इस बस के ऊपर जा सकता है।
is this a replicable model in other parts of the country?
Yes, certainly it is replicable model. और जैसे वेस्ट और सेंट्रल दोनों ट्रेन को जोड़ने का सबसे बड़ा काम इसने किया है, और दूसरा बिजनेस डिस्ट्रिक्ट जो नरीमन पॉइंट है उसको भी जोड़ने का काम किया है।
जी जी, तो ये कहीं और हो सकता है?
तो ये बहुत सारी जगह हो सकता है जहां आपका ट्रेन स्टेशन एक बाजू में है, बस स्टेशन दूसरे बाजू में है, बिजनेस डिस्ट्रिक्ट तीसरे बाजू में है, तो ये सर्कुलर रूट उस जगह हर जगह बन सकते हैं।
तो सवाल उठता है कि अभी तक हुआ क्यों नहीं?
ये तो जो लोकल सिटी है, लोकल अर्बन बॉडी जो है, हाँ, ये लोकल इनिशिएटिव है, क्योंकि उस शहर की ज़रूरत वही जान सकते हैं।
जी, तो ये लोकल इनिशिएटिव है। आई सी। राजेंद्र जी, आप इस इनिशिएटिव के बारे में जानते थे?
नहीं, मैं तो <clears throat> नहीं जानता हूँ इसके बारे में, हाँ पहली बार देख रहा हूँ।
पहली बार आप देख रहे हैं, तो आप पहले पहला रिस्पॉन्स क्या है आपका?
ये बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव है और हमें लगता है कि जो लोगों की नीड है उसी के <clears throat> बेस बना करके सुविधा दी गई है, इसलिए ये काफ़ी सफल हो रहा है या होगा भी आगे।
आपका दिमाग कहीं पे चल रहा है कि दिल्ली में ऐसा कैसा ऐसा कुछ हो, आ, कुछ चांसेस हैं, कुछ अपॉर्चुनिटीज हैं, मौका है कहीं पे
हमें लगता है कि भारत के या थर्ड वर्ल्ड के हर एक शहरों में ऐसी चीज़ें हो सकती है।
हो सकती हैं?
ज़रूरत है कि जो फैसिलिटी और पॉलिसी बनाने वाला जो ये रिस्पॉन्सिबल लोग हैं वो लोगों को ध्यान में रखें, लोगों की किस तरह की ज़रूरत है। जो <clears throat> डीपीआर और बाकी जो प्रपोजल मंगाए जाते हैं उसमें ज़्यादातर कंसल्टेंट कंसल्टेंट और इंजीनियर होते हैं, उसमें लोगों की कहीं कोई जगह नहीं होती है।
Let's try a quick poll. अगर फोर्ट फेरी जैसा एक सर्विस यहाँ दिल्ली में आपको मिले, क्या आप इस्तेमाल करोगे? कौन इस्तेमाल नहीं करेगा? Everybody will use it. So obviously this is something that that is uh, that is useful. Last words, Prasanna, about just anything that you feel जो आपके uh, हिसाब से आप हमने टच नहीं किया है, anything about mass transit, urban transport, public transport that you would like to say?
एक जो सेफ्टी की बात कर रहे हैं, हम इंदौर और भोपाल में एक यूनिक सिस्टम फॉलो करते हैं, जहां बस को सेंटर में जो डोर है, लेफ्ट हैंड साइड में पूरी लेडीज बैठती हैं, राइट हैंड साइड में पूरे जेंट्स बैठते हैं।
जी
तो उनका नॉर्मल एक दूसरे के साथ ज़्यादा संबंध नहीं आता है। सो बस में भी लाइक कंपार्टमेंट हमने करने की कोशिश की है और उससे 45-50% of the ladies space is always occupied even during non peak time, जो कि मेल डोमिनेटिंग कंट्री में हमारे जहां स्त्रियों की मोबिलिटी कम है, वहां उनको मोबिलाइल ज़्यादा मोबिलिटी देने की कोशिश करनी चाहिए, वैसी की है।
जी
तो एक यूनिक वो एक्सपीरियंस हमारा है। दूसरा, जैसे इन्होंने फेरी चलाई है, वैसे हमने दिल्ली में hop on hop off bus service चलाई है जो टूरिस्ट सर्किट के लिए चलती है। तो ऐसी भी हमारे काफ़ी शहरों में टूरिस्ट सर्किट के लिए भी अलग अलग फेरियाँ चल सकती है, जो हो हो हम यहाँ बोलते हैं।
जी जी। विजयश्री, हमने सुना है कि मेट्रो पे लेडीज कंपार्टमेंट में जेंट्स आते हैं और एक फिजिकली डिसेबल्ड ऑडियंस मेंबर ने कहा कि मेरे सीट पे कोई बैठा हुआ और कहता है सॉरी बाद में जब वो निकल रहे हैं वहाँ से। तो ये जो कल्चर है, one side man one side women, क्या ये कल्चर वर्क, ये जो नियम है ये वर्क क्या कहते हैं सक्सेसफुली वर्क हो सकता है? क्योंकि मेट्रो में कभी नहीं कभी हाँ, डिसेबल्ड पीपल के लिए कभी नहीं कभी हाँ। So what what do you think this will work?
I definitely it will work, but माई, मेरा इस इसमें कहना है कि ये एक ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम नहीं है, ये एक सोशल प्रॉब्लम है। मुंबई में भी ऐसे नहीं था पहले कि लेडी सीट खाली रखते थे और जो भी जब भी लेडीज़ आए तब उस उनको उठ के दे देते थे पहले। ये टाइम ओवर द टाइम ये चेंज आया है सीनियर सिटीजन्स के लिए, लेडीज़ के लिए, स्पेशली एबल लोगों के लिए ये ओवर द टाइम आया है। लेकिन ये आपकी खुद की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप इस चीज़ को कैसे हैंडल करते हैं। हर बार हम दूसरों के ऊपर पॉइंट आउट नहीं कर सकते कि he is not giving it to me. You have to get it, you have to get, help somebody to get it.
हम्म ये बहुत अच्छा चीज़ कहा आपने कि we should be a community of carers, कि मेरे जो जहाँ पे भी मैं हूँ, मेरे पास वाले और और को और और सबको भूल जाइए, पास वाले को अगर कुछ अन्याय के साथ कुछ अन्याय हो रहा है, I must stand up for just the person next to me. उसको भी नहीं, उसको भी नहीं, लेकिन जो पास वाले हैं, अगर हम एक वादा करते हैं अपने आप से कि I will care for the person next to me, then automatically you know things will improve. Rajendra ji, last thoughts.
मेरा मानना है कि ये जो इनिशिएटिव मंत्रालय के द्वारा लिया गया है ये बहुत पहले लिया जाना चाहिए था और लगातार लिया जाना चाहिए, क्योंकि <clears throat> सरकार का जो दायित्व है कि लोगों को अवेयर करना और लोगों को इन्वॉल्व करना। जैसे मैं आपको उदाहरण देना चाहता हूँ कि <clears throat> क्रैकर को लेकर के जो इनिशिएटिव स्टेट ने लिया कि सो नो क्रैकर, स्टेट ने ये इस इनिशिएटिव लिया कि से नो से नो प्लास्टिक बैग। तो अगर ये कहते हैं कि साहब साइकिलिंग जो है यह सबसे ज़्यादा देश के इंसानियत के लिए सुरक्षित है, पैदल चलने वाले सबसे सम्मानित नागरिक हैं, और ऐसे इनिशिएटिव लेंगे, ऐसे आउटरीच करेंगे तो ही लोगों में अवेयर होगा।
Ji
और ऐसे लोगों को पुरस्कृत करना, ये सम्मान करना ही लोगों को ऐसे बिहेवियर, सोशल बिहेवियर को चेंज करेगा।
जी, so a firm policy from the state will work in your opinion.
या।
Sustainable traffic की इस स्पेशल सीरीज को आज हम यहीं ख़त्म कर रहे हैं। हमें खुशी है कि हमारी इस सीरीज़ को आपने इतना पसंद किया, पर हमें आपसे सिर्फ शाबाशी नहीं चाहिए। हमारा ये अभियान तभी सफल होगा जब सत्ता में बैठे लोग और सड़कों पर सफ़र करने वाले लोग मिलकर सस्टेनेबल ट्रांसपोर्ट के बारे में सोचेंगे और इस दिशा में कुछ ठोस कदम उठाए जाएंगे। हमारी ये सीरीज़ तो ख़त्म हो रही है, लेकिन हमारी मुहिम चलती रहेंगी। आप चलाएंगे और बदलाव लाएंगे। मैं राहुल बोस इसी उम्मीद के साथ आपसे विदा लेता हूं। नमस्कार।